तो आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे असाइनमेंट रिजल्ट के बारे में। आपका असाइनमेंट रिजल्ट अभी तक नहीं आया, उस केस में आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं। तो आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है काफ़ी ज़्यादा। अगर आपने जून 2022 में अपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं या फिर दिसंबर 2022 के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं, आप पूरी वीडियो ज़रूर देखना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो की शुरुआत से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि आप नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीद सकते हैं मेरे दिए हुए लिंक से, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उसके जरिए नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीदते हैं तो आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा और अगर आप पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की गाइड खरीदते हैं, कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। अब वीडियो की सीधा शुरुआत करते हैं। आपने दिसंबर 2022 में अभी अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया है तो ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका असाइनमेंट का स्टेटस नहीं आया है, उनको ज़्यादा अभी इस समय चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका जो असाइनमेंट का स्टेटस का पहला अपडेट आएगा वो आएगा आपका जब आपका जो थ्योरी एग्जाम इस समय 2 दिसंबर से शुरू होने वाले हैं, उनके रिजल्ट की फर्स्ट अपडेट के साथ आपका असाइनमेंट का स्टेटस भी अपडेट होना शुरू हो जाएगा। तो अभी दिसंबर 2022 के जो स्टूडेंट है उनको अभी काफ़ी वेट करना है। उन 2022 में जिन्होंने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया है उसमें काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका रिजल्ट आ चुका है। दिसंबर 2021 में जिन्होंने अपना असाइनमेंट सबमिट किया था उनमें मोस्ट स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका असाइनमेंट का रिजल्ट आ चुका है। लेकिन आप जानते हैं कि IGNOU में कभी भी ऐसा तो होता नहीं है कि कुछ भी चीज़ हो उसमें कुछ स्टूडेंट ऐसे रह ही जाते हैं जिनका असाइनमेंट का रिजल्ट नहीं आ पाता, थ्योरी का रिजल्ट नहीं आ पाता, या कोई ना कोई समस्या IGNOU में इस तरीके से हो ही जाती है। अगर आपने दिसंबर 2021 में अपना असाइनमेंट सबमिट किए थे, अभी तक रिजल्ट नहीं आया किसी सब्जेक्ट का, या फिर जून 2022 में आपने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था और अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया, तो सबसे पहले तो उसके मुख्यतः दो कारण हो सकते हैं, मेन दो रीज़न होते हैं। एक तो आपने ऑनलाइन अपना असाइनमेंट्स को सबमिट किया हो और उसमें आपने कुछ गलती कर दी, उसमें चाहे आपने किसी भी तरीके की गलती की हो जिसकी वजह से आपका असाइनमेंट रिजेक्ट हो गया, इसकी वजह से आपका एक असाइनमेंट का रिजल्ट किसी सब्जेक्ट का नहीं आता। एक कारण तो मेन कारण यही है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी है जो कि ऑनलाइन असाइनमेंट सही तरीके से सबमिट नहीं कर पाते, कुछ छोटी मोटी कुछ ना कुछ गलती कर देते हैं और जिसकी वजह से उनका असाइनमेंट का जो रिजल्ट है वो नहीं पब्लिश हो पाता। दूसरा यह है कि आप अगर ऑफलाइन असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं और ऑफलाइन में ही आपका असाइनमेंट यहाँ कहीं कुछ खो गया, उस केस में लेकिन आपके पास असाइनमेंट की submission की स्लिप होती है, आप चाहें तो अपने स्टडी सेंटर या रीजनल सेंटर जाकर वो स्लिप दिखा सकते हैं कि मुझे एवरेज मार्क्स दे दीजिए, आप मैंने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था। आप जब भी अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करते हैं तो उस समय अपने असाइनमेंट्स की एक फ़ोटोकॉपी अपने पास ज़रूर रख लें, चाहे ऑफलाइन असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं, बाद में वो दिखाने के लिए काम आ सकती है।
ठीक, अगर काफ़ी महीने हो चुके हैं और अब आपको लगता है कि आपका असाइनमेंट का रिजल्ट नहीं आने वाला है जो आपने सबमिट किया था, तो आप उसी सब्जेक्ट का जो असाइनमेंट है वो दोबारा भी सबमिट कर सकते हैं। उससे किसी तरीके की प्रॉब्लम होगी या फिर नहीं होगी, इस तरीके का कुछ प्रॉब्लम जो होता है वो नहीं होता है। कुछ स्टूडेंट की तरफ से इस तरीके से कहा गया था कि क्या मैं ये काम कर सकता हूँ कि जून 2022 में मैंने जो असाइनमेंट सबमिट किए थे उसका एक सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं आया अभी तक, बाकी सबका आ चुका है, बाकी ग्रेड कार्ड में बाकी सब्जेक्ट का थ्योरी रिजल्ट भी आ गया, असाइनमेंट का रिजल्ट भी आ गया, एक सब्जेक्ट का असाइनमेंट रिजल्ट नहीं आ गया, नहीं आया है, तो उसको ही क्या मैं दोबारा सबमिट कर दूं? तो आप ऐसा अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इससे ऐसा कोई नुकसान नहीं होता है। अगर आपका जो पिछला असाइनमेंट है उसका रिजल्ट आ गया तो फिर बात वहीं पर ही पूरी हो जाती है कि आपका रिजल्ट आ गया, आपका ग्रेड कार्ड में वो अपडेट हो गया, तो दूसरे असाइनमेंट का कोई मतलब ही नहीं रह जाता। लेकिन अगर आपका असाइनमेंट पहला वाला किसी कारण से कैंसिल हो गया था या उनके पास नहीं हुआ, पहुंच पाया, खो गया, ऐसा कुछ भी काम हुआ है, तो आप दूसरा जो असाइनमेंट है अगर चाहते हैं उसी असाइनमेंट को दोबारा भी सबमिट कर सकते हैं। ठीक, और उस असाइनमेंट को आप दोबारा सबमिट कर सकते हैं और दूसरी बार में चेक हो गया तो आपके नंबर उसमें लग जाएंगे। अगर आपके पास असाइनमेंट्स की फ़ोटो कॉपी है या आपके पास कोई एविडेंस है कि आपने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था, तो आप एक बार रीजनल सेंटर जा सकते हैं और रीजनल सेंटर से कह सकते हैं देखिए मैंने अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था, मेरे अभी तक इसमें असाइनमेंट के मार्क्स नहीं आए, मुझे एवरेज मार्क्स बाकी असाइनमेंट्स के मुकाबले में जो आए हैं मेरे, उसके हिसाब से आप मुझको मार्क्स दे दीजिए। अगर आपका रीजनल सेंटर उस पर एग्री कर देता है तो वो भी अच्छी बात है, वरना दूसरा तरीका जो मैंने आपको बताया कि आप दोबारा भी उसी असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।